अक्सर जब हमारे घर में चावल बच जाते हैं तो या तो हम उन्हें फ्राई करके खा लेते हैं या फिर उसे पकौड़ियाँ बना लेते हैं। लेकिन आज इन बचे हुए चावल का इतना हेल्दी और tasty नाश्ता बताऊँगी कि आप डोसा इडली का स्वाद भी भूल जाएँगे और बच्चों को पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसे कैसे बनाया है। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ प्रीति और yummy Food And Recipes में आपका स्वागत है। तो ये देखिए, मेरे पास एक बोल चावल बच गए थे जिसे मैंने दोपहर लंच में बनाया था और ये चावल बचे हुए ठंडे चावल हैं। तो आज इसे मैं एक नाश्ता बनाऊँगी। तो इसके लिए सबसे पहले हम इन चावल को मिक्सी के जार में डाल देते हैं। सारे चावल को मैंने मिक्सी के जार में डाल दिया है और साथ में डाल दिए दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा। अगर हरी मिर्च कम खाना चाहते हैं तो एक हरी मिर्च आप निकाल भी सकते हैं या फिर ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इसके साथ ही मैंने डाल रहा है, डाला है इसमें एक उबला हुआ आलू। आलू भी बिल्कुल ठंडा है, ध्यान रखिए कि आलू एकदम ठंडा हो, नहीं तो उसमें लेस बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो इसीलिए आलू को हम एकदम ठंडा करके उबाल करके ठंडा कर लीजिए और फिर ही इसमें डालिए। तो ये मैंने आलू देखिए काट करके डाल दिया और अब बहुत थोड़ा सा पानी इसमें डाल रही हूँ, लगभग आधी कटोरी के लगभग पानी डाल करके इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे हम। तो इसे पीस लेते हैं। तो पीसने के बाद देखिए ये पेस्ट इस तरह का एकदम फाइन पेस्ट बन करके रेडी हो चुका है और कितना गाढ़ा है आप देख सकते हैं। और आप देख सकते हैं कितना गाढ़ा है और लट्ठेदार है, एकदम लेसदार हमारा घोल बन चुका है। तो इसे हम क्या करेंगे, अब एक बोल में सारा घोल को हम निकाल लेते हैं। तो ये सारा घोल हमने निकाल लिया है इस बोल में और अब इसमें हम बाइंडिंग देने के लिए ऐड करेंगे एक चीज़। लेकिन पहले देखिए घोल दिखा देती हूँ मैं कितना गाढ़ा घोल है। हमें इसी तरह की गाढ़ी कंसिस्टेंसी घोल की चाहिए। तो इसमें हम बाइंडिंग देने के लिए, एक बेस देने के लिए इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच सूजी। सूजी मैंने नॉर्मल घर में जो मोटी वाली सूजी रहती है वही सूजी ली है और इसे हम अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। तो ये नाश्ता झटपट बन जाता है, ना इसे इसमें फर्मेंट करने की ज़रूरत है और ना ही इसे हम ढक करके रखेंगे कि सूजी हमारी फूले तब हम बनाएँगे, ऐसा हमें कुछ नहीं करना है। बस सूजी को हमने अच्छे से मिक्स कर देना है। तो जब सूजी अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो इसमें ऐड करेंगे हम कुछ सब्जियाँ। तो देखिए मैंने एक प्याज को मोटा मोटा काट करके इसमें डाल दिया है और साथ में डाल दी है एक गाजर जिसे भी घिस करके डाल दिया है। इसके साथ ही थोड़े कलरफुल करने के लिए इसमें डाल दिया एक टमाटर जिसे मैंने बीज निकाल लिया है और इसके साथ ही आधी शिमला मिर्च को भी बारीक काट करके इसमें डाल दिया है और इसके साथ ही डाल दी हरी धनिया की पत्तियाँ। तो ये सब्जियाँ देखिए खाने में बेनिफिट भी बहुत करती है, बहुत हेल्दी भी होती है और जो हमारा नाश्ता बनेगा बहुत ही कलरफुल और बहुत अच्छा बनेगा और बहुत स्वादिष्ट लगेगा। सब्जियाँ जो हमने डाली है बच्चों को हेल्थ के लिए भी बेनिफिट करेगी और कुछ सब्जियाँ हमें खाने को मिल जाएगी। तो इस तरह से देखिए बच्चे इस तरह से सब्जी तो नहीं खाते, लेकिन इसमें इन्हें पता भी नहीं चलेगा कि हमने क्या सब्जियाँ डाली। तो बस इन सभी सब्जियों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स होने के बाद कितना अच्छा घोल का टेक्सचर लग रहा है। तो मसाले कुछ ज़्यादा हम ऐड नहीं करेंगे, बस एक चम्मच जीरा हमने ऐड किया है और नमक घोल की क्वांटिटी जितनी हो उसके हिसाब से हम नमक ऐड कर देंगे और इसके साथ ही ऐड करेंगे आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। आप चाहे तो इसमें कूटी हुई लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, वो भी देखने में बहुत अच्छी लगती है। तो बस मसाले हम इतने ही ऐड करेंगे और मसाले डालने के बाद इस घोल को एक बार अच्छे से चला देते हैं ताकि मसाले सारे घोल में मिक्स हो जाए। तो देखिए हमने अच्छे से चला करके इसे मिक्स कर लिया है और अब हमारा घोल रेडी है। लेकिन अभी इसमें हम एक और चीज़ डालेंगे जो इसे फ्लफ़ी बनाएगी और इसे बिल्कुल कुरकुरा भी रखेगी और सॉफ्ट भी रहेगा। तो एक बार चला करके मैं इसे ब्लेडल से चला लेती हूँ, क्योंकि देख सकते हैं आप कितना गाढ़ा घोल हमने बनाया है। घोल बिल्कुल गाढ़ा है और इसी तरह का गाढ़ा घोल हमें चाहिए। और इसको हम फ्लफ़ी बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच इनो का। बिल्कुल एक छोटा चम्मच डाला, मीन्स आधी पैकेट के लगभग मैंने इनो इसमें डाल दिया है। और इसे डाल करके भी मिक्स कर देंगे और जैसे ही आप देखिए इसे मिक्स करेंगे ना, घोल हमारा बिल्कुल हल्का हो जाएगा और एकदम ऊपर की ओर अच्छे से फूलने लगेगा। तो बस इसी तरह से हमें घोल को रेडी कर लेना है और अब हम चलते हैं गैस की ओर। तो गैस पर मैंने पैन एक चढ़ा रखा था, आप कोई छोटी कढ़ाई भी ले सकते हैं या फिर तड़का पैन भी ले सकते हैं या फिर तवा भी ले सकते हैं जिसमें हल्के से साइड में किनारी हो। बस इसे हम हल्का सा ऑयल से ग्रीस कर देंगे। तो आज मैं इसे पैन पर बना करके दिखा रही हूँ। तो इस पैन में हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच भर करके इस घोल को। घोल डाल करके हल्का सा हम फैला देंगे। देखिए अपने आप ही घोल को जितना फैलना होगा ये अपने आप फैल जाएगा। तो ये देखिए पूरा पैन इसने कवर कर लिया है और ये बहुत पतला भी नहीं है और बहुत मोटा भी नहीं है। बिल्कुल हमें इसी तरह से फैला देना है और हल्का सा तेल चारों तरफ हम डाल करके एक से डेढ़ मिनट, डेढ़ से दो मिनट तक लगभग इसे हम मीडियम फ्लेम पर हम इसे पकने देंगे। इससे क्या होगा कि एक साइड से अच्छे से क्रिस्पी भी हो जाएगा और घोल का जो हमने डाला है वो देखिए ऊपर से बिल्कुल सूख चुका है, मीन्स एक साइड से बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। तो अब हम इसे टर्न करके दूसरी तरफ से भी सेक लेते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बिल्कुल एकदम क्रिस्पी कलर आ चुका है। और कलर तो आप देख करके समझ ही सकते हैं कि कितना अच्छा ये नाश्ता बन करके रेडी हो रहा है। अब दूसरी तरफ भी थोड़ा सा तेल अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं, इससे एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनेगा और अदरवाइज़ ऐसे भी ये सीख जाएगा। तो अब ये देखिए, बिल्कुल देखिए दूसरी तरफ से भी हमने इसी तरह से अच्छे से इसे अच्छे से सेक लिया। लगभग दो मिनट लगे हैं दूसरी तरफ से भी सेकने में। तो इस तरह से देखिए हमारा ये नाश्ता बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब मैं इसे प्लेट पर निकाल ली हूँ। तो ये देखिए इसी तरह से हम दूसरा पीस भी मैंने डाल दिया है और इस तरह से हम सारे नाश्ते अपने रेडी कर लेंगे।
तो ढक कर के इसे पकाएं शुरू में। तो ये देखिए हमारे सारे जो पैनकेक्स हैं वो बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो अब बचे हुए चावल से देखिए, कभी आपने सोचा नहीं होगा कि आप इतने अच्छे पैनकेक्स बना सकते हैं और इतने हेल्दी पैनकेक्स हैं कि जब आप इसे खाएंगे ना तो आपका पेट भी भरेगा और खाने में भी बहुत tasty लगेंगे। और साथ में सब्जियां हैं तो बहुत ही हमने इसे हेल्दी बना लिया है। और बच्चों को टिफ़िन में आप बना करके दे सकते हैं, लंच बॉक्स में पैक करके रख सकते हैं। तो ये बहुत ही tasty बने हैं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, साथ में कमेंट भी करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नई नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए। वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।